Hello everyone, welcome back. मैं हूं Abhilasha और आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूं कड़क फैब्रिक की जो साड़ी होती है, सिल्क वगैरह की, जो बहुत ही ज़्यादा कड़क होती है, वो साड़ी को आप किस तरीके से परफेक्ट प्लेट्स के साथ पहन सको। साथ ही साथ ये साड़ी दिन भर आपके ऊपर बिल्कुल स्टिफ और बहुत ही अच्छी तरीके से बंधे रहेगी। तो आज यही टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करूँगी। Stay tune and watch the video till the end. तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने पेटीकोट पहन लिया है और मैंने हील पहन लिया, क्योंकि साड़ी पहनने से पहले ही हमें हील पहनना होता है तो साड़ी का लुक ज़्यादा अच्छा आता है। मेरे हाथ में जो ये साड़ी है, कोई ये कोई सिल्क की साड़ी है और इसका जो फैब्रिक है बहुत ही ज़्यादा कड़क है, बहुत ही ज़्यादा स्टिफ है। लेकिन जब हम इसे अच्छे से पहनते हैं तो ये बहुत अच्छी तरीके से हमारे बॉडी पे अच्छी तरीके से मतलब फिट हो जाता है। तो ये रहा साड़ी, इसे मैं इस तरीके से अपने राइट साइड से टक कर ले रही हूँ। साड़ी को चूँकि मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ ये बहुत कड़क फैब्रिक की साड़ी है, तो इसकी जो टकिंग हम करेंगे हर स्टेप पे जो इसकी टकिंग होगी बहुत ही ज़्यादा नीटली होगी, नहीं तो अगर थोड़ा सा भी फुला फुला रहेगा तो फिर मैं देखने में मोटी लगूंगी। तो इस चीज़ को बचने के लिए हमें इसकी टकिंग बहुत ही केयरफुली और अच्छे से करना है। अब मैं आ गई हूँ साड़ी के पल्लू वाले पोर्शन में और सबसे पहले मैं इसका पल्लू सेट कर लूँगी। तो कुछ इस तरीके से थोड़े चौड़े चौड़े प्लेट्स बना ले रही हूँ मैं और इन प्लेट्स को पहले तो अपने लेफ़्ट हैंड की हेल्प से पकड़ के अच्छी तरीके से सेट कर लूँगी ताकि ये आ, मतलब ऊपर नीचे आगे पीछे ना हो। एंड सबसे ऊपर वाला जो पोर्शन रहता है ना वो हमेशा स्लाइटली एक इंच लंबा रहना चाहिए। तो पहले मैंने लेफ़्ट हैंड से ऊपर की तरफ पकड़ के सेट कर लिया और ये इसके टिप में मैं एक सेफ्टी पिन लगा दे रही हूँ ताकि ये अच्छी तरीके से सेट हो जाए और आगे जो हम अभी पल्लू सेट करेंगे तो उसमें भी प्रॉब्लम ना हो। अब हमने पिन लगा लिया तो इसीलिए ये सिक्योर हो गया। राइट हैंड से जो बचा हुआ पोर्शन था पल्लू का, इसे मैं कुछ इस तरीके से एक दूसरे के ऊपर लेयर वाइज करते हुए और साथ के साथ हाथ से ही प्रेस कर दे रही हूँ, क्योंकि ये कड़क फैब्रिक की जो साड़ी होती है अगर आप इसे हाथ से प्रेस कर देते हो तो ये बहुत अच्छी तरीके से सेट हो जाती है और जहाँ पे आपने इसे प्रेस किया हुआ है वहीं पे इसका जो है प्लेट्स बन जाता है। तो जब कभी भी इस तरह की आप साड़ी पहनो तो मेक श्योर कि इसे हाथ से कंटिन्यू प्रेस करते रहे तो बहुत अच्छी तरीके से ये सेट हो जाता है। हमारा पल्लू बन के तैयार है तो इसे लेफ़्ट हैंड से घुमाते हुए लेके गई हूँ और इस तरीके से एक राउंड लेते हुए अपने लेफ़्ट साइड के कांधे पे मैंने इसे सेट कर लिया है। जैसा आप देख सकते हो जितना लेंथ चाहिए तो मैंने घुटने से थोड़ा सा नीचे की तरफ रखा है और यहाँ लेफ़्ट कांधे पे अपने शोल्डर पे सबसे पहले सेफ्टी पिन लगा लूँगी।
सेफ्टी पिन लगा लिया और ये आप देख सकते हो राइट साइड से जो पीछे की तरफ़ साड़ी आ रहा है, कितनी अच्छी तरीके से हमारा सेट हो चुका है। वो सिर्फ़ इसलिए क्योंकि हमने पल्लू सेट करने के टाइम में इसे बार बार प्रेस किया था। अब हम अपना लेफ़्ट साइड का जो बॉर्डर है ऊपर वाला, उसे कुछ इस तरीके से टाइट फिटिंग इसे पकड़ के हमें खींचना है। लेफ़्ट हैंड से मैंने इसको पकड़ा हुआ है, राइट हैंड से आप देख सकते हो बिल्कुल छोटे छोटे मैं प्लेट्स बना रही हूँ, बिल्कुल छोटे छोटे, ताकि जो हम जब हम सिल्क की साड़ी पहनते हैं कुछ इस तरह की, तो आपने अक्सर देखा होगा कि जो लेफ़्ट साइड से जो होता है ना कमर के पास अगर तीन चार पतले पतले प्लेट्स आते हैं तो बहुत ही खूबसूरत लुक आता है साड़ी का और आपका फिगर भी देखने में खूबसूरत लगता है। तो छोटे प्लेट्स बनाने के बाद मैंने सेफ्टी पिन से साड़ी और पेटीकोट को पकड़ते हुए मैंने पिन लगा लिया है। और अब मैं यहाँ पे प्लेट्स बना रही हूँ। प्लेट्स हम नॉर्मल जैसे अपना बनाते हैं वैसा, वो देख लीजिए आपकी साड़ी की लेंथ कितनी है। अगर ज़्यादा लंबी है तो आप ज़्यादा बड़े बड़े बना सकते हो, अगर आपकी साड़ी की लेंथ छोटी है मतलब कम लेंथ की है तो आप मीडियम साइज़ के बनाइए, जैसा कि मैं बना रही हूँ, बिल्कुल मीडियम साइज़ के। और इसे इस तरीके से पहले तो एक दूसरे के ऊपर सेट कर ले रही हूँ। इसे बार बार मैं हाथों से हिला हिला के भी सेट कर ले रही हूँ, क्योंकि जितना हम इसे पकड़ के हिला देंगे ना तो ये अंदर से सेट हो जाता है। और यहाँ पे भी मैंने इसे सेफ्टी पिन की हेल्प से सिक्योर कर लिया ताकि मेरा प्लेट्स दिन भर अच्छी तरीके से एकदम स्टिफ और अच्छी तरीके से फिट रहे मेरे बॉडी पे। और इसे अपने बेली बटन के सामने रखते हुए मैंने टक कर लिया। और ये जो बचा हुआ फैब्रिक आप देख रहे हो, इसे बहुत ही अच्छी तरीके से खींचते हुए बैक साइड लेके जाना है और यहाँ पे भी टक करना है। एंड मेक श्योर जो आप टकिंग कर रहे हो बहुत ही नीटली हो, क्योंकि थोड़ा सा भी फुला हुआ रहेगा ना तो आप फिर मोटे दिखने लगोगे, तो ये नहीं करना है हमको। हमने सारी टकिंग कर ली, प्लेट्स भी टकिंग कर लिया। अब ये लेफ़्ट हैंड से जो बचा हुआ पोर्शन है इसे मैं थोड़ा सा इस तरीके से सेट कर ले रही हूँ, जैसे आप देख सकते हो। और चूँकि मैं अकेली हूँ, सोलो साड़ी पहन रही हूँ, तो मैं इस तरीके से झुक के अपने प्लेट्स को सेट कर ले रही हूँ और सबसे लास्ट में नीचे बॉर्डर को भी थोड़ा सा हाथ से प्रेस कर दे रही हूँ ताकि मेरी साड़ी अच्छे से सेट हो जाए। एंड अब यहाँ पे मैंने एक फैंसी सेफ्टी पिन ले लिया और इससे अपने प्लेट्स को मैं सिक्योर कर लूँगी ताकि मेरे प्लेट्स दिन भर अच्छी तरीके से रहे। That's it, हमारी साड़ी हो चुकी है। और हमने कांधे का पल्लू तो ऑलरेडी सेट कर रखा था। और गाइस आप खुद देखिए कि कितनी ज़्यादा कड़क फैब्रिक की साड़ी, लेकिन कितनी खूबसूरत तरीके से ये मेरे ऊपर सेट हो गई है और दिन भर ये ऐसे ही रहेगी। अब मैंने साड़ी पल्लू का जो पिन लगाया था उसे भी मैंने खोल लिया क्योंकि पिन लगा हुआ अच्छा नहीं दिखता है। अब मैं आपको दिखाती हूँ जो हमने लेफ़्ट साइड से जो छोटे वाले प्लेट्स बनाए थे कमर के पास, वो कैसा दिख रहा है। देखिए कितना खूबसूरत लुक आ रहा है इस तरीके से। तो ये छोटे-छोटे ट्रिक्स अगर आप फॉलो करके साड़ी पहनते हो तो साड़ी बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है आपके ऊपर। वीडियो अच्छा लगा है लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और कुछ और वीडियो देखने की चॉइस हो तो आप मुझे कमेंट करके सजेस्ट कर सकते हैं। मिल सकती, मिलती हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।